प्रजापिता ब्रह्माकुमारी इश्वरी विश्विद्याले के मुंबई स्थित उल्हास नगर सेवाकेंद्र की गोल्डन जुबली का उत्सव पड़े ही धूमधाम से संस्था के मुख्याले में मनाया गया। साथ ही सेवाकेंद्र संचालिका राजयोगिनी ब्रह्माकुमारी सोम देदी जी की हीरक जयनती भी मनायी गई। इसो प्लक्षि पर उल्हास नगर सेवाकेंद्र द्वारा सभी मधुबन निवासी भाई बेहनों का सम्मान भी किया गया। अथम सेवा जैपुर से शुरू हुई वहां तीन माज सेवा के बाद फिर मधुवन आना हुआ। फिर तो ब्रिजेंद्रा दीदी उन्हें अपने साथ मुंबई सेवा में ले गए। वहां सुरिंद्र का अलोकिक नाम पड़ा सोम यानी ग्यान से भरपूर। कुछ वर्ष मुंबई सायन में रहने के बाद ब्रिजेंद्रा दीदी ने सोम बहन को एक नए स्थान की सेवा करने का आउसर दिया। वो था भारत का दूसरा सिंध यानी मुंबई के नजदीक उलहास नगर। महमा तो उसकी है जिसने हमें कोने कोने से कंद्राओं से निकाल करके इस मैदान में लाया। सांस्कृतिक कारिक्रमों से सजे इस महफिल में संस्था की मुख्य प्रशासिका दादी रतन मोहिनी जी के साथ ही सभी वरिष्ट भाई बहने मौजूद थे। दादी जी के साथ सार मुन्नी दीदी, भ्राता निर्वैर जी, भ्राता ब्रज मोहन जी तथा भ्राता मृत्युन जय जी ने भी अपनी शुप कामनाई भेट की। कारिकरम के अंत में, गौडलिवुट स्टूडियो के प्रभारी भ्राता हरी लाल जी ने वोट ओफ थैंक्स देते हुए सब को आभार प्रकत किया। कि शुरू शुरू में हमारी प्रकाश्मनी दादी भी वहां उलास नगर में एक छोटे से मकान में रहती थी और वहां से बांबे में आके सेवा करती थी। जानकी दादी ने भी वहां बोछ सेवा किया हुआ है, तो उल्लास नगर जो इतना फला फुला है, यह हमारे पूर्वजों की मेनत से, उनके संकल्पों से, उनके त्याग और तपस्या से फला है। विशेश सिंदी परिवार, बहुत ही खुश मिजाज और साथ साथ बाबा के दिल पर चड़े हुए सबी, दिल तक तनशीन है। कि सौम भेन का नाम सौम नाथ के साथ, और सौम नाथ जो कुछ सौम रस पलाता है, उसको उन्होंने सचमु सार्थक किया है। दिली है फ्यार की रहर, मिलन की मैंने ये अरजी लगाई है। शीलू बेन और लिला बेन ने दादी ब्रिजिन राजी के साथ उलास नगर की सिवाओं की सफर शुरू की और आज सौम बेन के साथ यहां तक पहुचे हैं। इन सारी सेवाओं के सफर में अरे लाल का ये शौबाग्य रहा कि वो साथ रहा है। माना ये पचास साल की सेवाओं के सफर में इन दादियों की आगना अनुसार सेवा करने का मुका मिला। हो बाग्य मिला। तू कमाल है तेरा मदुबन कमाल है। तू कमाल है तेरा मदुबन कमाल है।